हरे कृष्णा तो आप सब परिचित हैं कि आज श्रिल रूप गोस्वामी और श्रिल गवुरिदास पंडित का तिरोबाव हैं तो हम इन महानतम वैश्णव आचारियों की आज चर्चा करेंगे उनका गुनगान करने का प्रयास करेंगे क्योंकि श्रिल बक्ति सिद्दान सरस्वति ठाकुर कहते हैं कि जो आध्यात्मिक जगत है वो उत्सवों से भरा हुआ है इसलिए वैखुंट को अखंडित उत्सव कहा गया है और इसी कारण से हमारे इस आंदोलन में भी नित्य उत्सवों की वर्षा हो रही है कुछ न कुछ अविरभाव आरा है तिरोभाव आरा है भगवद अविरभाव भी है तो इस प्रकार से सदा उत्सवों से हम भरे हुए हैं तो क्रिश्न भावना में अविरबा हो तिरबा हो तो वैश्णवगन बड़ा उत्सों मनाते हैं तो उत्सों मनाना क्यों है आवशक है क्योंकि हमारे जैसे साधकों के जीवन में जो उत्सा है बगवत भक्ती करने के लिए वो बना रहता है और हम आगे बढ़ने के लिए हम प्रयास करते रहते हैं तो आइसे चैतन्य महाप्रभु के जो भक्त है उनकी विशेष्ता है बलकि नरतम्दा स्थाकूर कहते हैं कि चैतन्य महाप्रभु के भक्तों को यदि कोई ये समझ लेता है कि वो इस भहुतिक जगत के नहीं है भगवान के नित्य मुक्त पार्शद है इतना समझने मात्र से इतना अनुभो करने मात्र से व्यक्ति इस भहुतिक जगत से मुक्त हो सकता है इसलिए नरतम दास्ठाकुर ने कहा गवरांगेर संगी गने नित्य सिद्ध करिमाने सेजाय ब्रजंद्रसूत पाश ब्रजंद्रसूत जो कृष्ण है उनके निकिट जाने के लिए यतना ही अनुभव करना काफी है कि गवरांग महाप्रभु के जो संगिगन है गवरांग महाप्रभु के जो भक्तगन है वो साधारन नहीं है इसलिए तो जो आध्यात्मिक गुरु है उनको भी असाधारन मानने के लिए हमें पद्मपुरान आदी प्रेरित करते हैं और हमारे सारे गवडिया वैश्नव गरंथों में जो भगवान के भक्तगन है उनकी महिमा भरी पड़ी है इसलिए चैतन्य भागवत में व्रन्दावंदा स्ठाकूर कहते हैं आमारा भक्तेरा पुजा आमा हैते बढ़ा सेई सेई प्रभु वेदे गीता भागवते केले द्रढ़ा तो व्रन्दावंदा स्ठाकूर कहते हैं कि चैतन्य महाप्रभू इस चीज़ को स्तापित करते हैं कि हमारे मेरे भक्तों से मेरे पूजा से बढ़कर मेरे भक्तों की पूजा है और भगवान भगवत गीता हो या श्रिमत भागवत आदी जो वैदिक ग्रंत है उनमें इस बात को स्तापित करते हैं तो चैतन्य भागवत में व्रंदावंदा स्ठाकूर वैश्णों की महिमा पर बहुत जोड देते हैं और वैश्णों की महिमा कहते वो कहते हैं कि यदि कोई वेक्ति केवल गोविंद की आराधना करता है और गोविरंद के अराधना करके उनके भक्तों के अराधना नहीं करता है उनके भक्तों की सेवा पुजा में नहीं लगता है तो आईसा व्यक्ति केवल ढोंग कर रहा है और आईसा व्यक्ति धांबिक है तो इस प्रकार से व्रंदावंदा स्ठाकूर पुरानों के कई सारे श्लोक कोट करते हुए इस बात को स्थापित करते हैं कि भगवत भक्तिमय जीवन में वैश्नों के प्रती आदर सम्मान और पूजा का भवना होना आती आवशक है उसमें वो एक श्लोक कोट करते हुए कहते है सिद्धिर भवति वानेती संशयो चुत सेविनाम न संशयोत्र तद भक्त परिचरिया रतात्मनहा तो वो कहते हैं सिद्धिर भवति वानेती कहते हैं कि आप गोविंद की अराधना करते हो उसमें आपको सिध्धी प्राप्त होगी इसमें संशय है लेकिन न संशयोत्र तद भक्त परिचरिया रतात्मनहा लेकिन जो वेक्ति भगवान के भक्तों की आराधना में लगा है भगवान के भक्तों की सेवा में लगा है उसको सिध्धी प्राप्त निच्छित रुप से होगी उसमें संशय नहीं है तो इस प्रकार से शास्त्र हमें बारम बार इस बात पर जोर देने के लिए प्रेरित करते हैं कि हमारे आध्यात्मिक जीवन में भगवान के भक्तों की अराधना पूजा आधी आत्यंत महत पुर्ण है तो इसी कारण से हमें ये जो अविरभाव आते हैं तिरोभाव आते हैं तो उन दिनों उन उन आचारियों का हमें स्मरन करना चाहिए उनका गुनगान करने का प्रयास करना चाहिए तो सर्वप्रथम हम गवरिदास पंडित के बारे में शवन करेंगे जो भी मैंने भक्तों से सुना है या वैश्नों ग्रंतों में पढ़ा है उसमें से वरणन करने का प्रयास करेंगे चैतन्य चरित अमृत में गवरिदास पंडित का वर्णन करते वे हैं कृष्ण दास कविराज कहते हैं कि गवरिदास पंडित को साधरन मत समझी है कि वो आईसे ही और एक चैतन्य महाप्रभु के पारशद है बलकि कृष्ण दास कविराज जोर देते वे कहते हैं गवरिदास पंडित जारब प्रेमोदंड भक्ती उनमें इतनी उदंड प्रेमा भक्ती थी कि कृष्ण प्रेम दिते धरे महाशक्ती इतने सामर्थेवान थे गवरिदास पंडित कि किसी भी वेक्ति को सरलता से जो दुरलब कृष्ण प्रेम है वो प्रदान कर सकते हैं और यही चैतन्य महाप्रभु के भक्तों की विशेष्टा है स्वयम चैतन्य महाप्रभु ने ये कहा है क्योंकि चैतन्य महाप्रभु के जो भक्त है उनमें इतना सामर्ते हैं कि एक-एक भक्त पूरे ब्रह्मान का उधार करने का सामर्ते रखता है हजारों महाप्रवो के भक्तों के आवशक्ता नहीं है उनका एक भक्त भी सारे ब्रह्मान को तार शक्ता है तो उसी प्रकार से ये जो गवरिदास पंडित है उनमें भी इतना सामरते हैं कि जो भी वेक्ति उन्हें मिलता है उसको कृष्ण प्रेम प्रदान करने की भावना या शक्ति वो रखते हैं और कृष्ण दस कविराज उनके बारे में कहते हैं कि गवरिदास पंडित परम भग्यवान कायमन वाक्यजार नित्यानंद प्रान कि गवुरिदास पंडित के बारे में मैं क्या कहू गवुरिदास पंडित परम भाग्यवान है इस बहुतिक जगत में वेक्ति के पास धन होता है अच्छा विद्या अरजन करता है और बड़ा इस संसार में नाम होता है तो विक्ति सोचता है कि मैं भाग्यवान हूँ लेकिन वास्तों में जिस विक्ति का अनुराग स्री चैतन्य महाप्रभू और नित्यानंद प्रभू के लिए हो गया है तो ऐसा जो विक्ति है वो वास्तों में भाग्यवान है इसलिए वो कहते हैं कि गवरिदास पंडित का मन है उनकी काया है उनकी वानी है पूर्ण रूप से चैतन्य महाप्रभू और नित्यानंद प्रभू में निमग न थे इसलिए नित्यानंद प्रभू उनके प्रान सरूप है तो ऐसे गवरिदास पंडित ये विशेश विशेश आचारिय है और जिनके बारे में भक्ति रतना करमे सरवादिक वर्णन चैतन्य महाप्रभू के ये जो पारशद है उनके बारे में हमें प्राप्त होता है तो ऐसे गवरी दास पंडित के नाम से ही यह हम समझ सकते हैं गवरी दास गवरी का आरता हैं तब तक आंचना गवरांगी तो ऐसे जो गवरी दास है श्रीमती राधरानी के वो डास है राधरानी के मानो सेवक है तो ऐसे गवरी दास पंडित राधरानी के दास है और जिनका वर्णन कृष्ण लिला में हमारे आचार्यगन करते हैं कि ये जो गवरिदास पंडित है वो कृष्ण लिला में भगवान के प्रिय नर्म सखा सुबल है इसलिए गवर गनोदेश दीपिका में कवी करनपूर कहते हैं कि गवरिदास पंडित ये सुबल सखा है जो कृष्ण लिला में भगवान कृष्ण के साथ आनेकु लिलाएं वो किया करते थे इसलिए बक्ति रतना कर जब सुबल सखा का वर्णन करता है तो उसमें वो कहते हैं गवरिदास पंडित परम प्रेममाय स्री सुबल चंद्र जेहो गुनेर आलाय स्री सुबल कृष्ण प्रिया परम सुन्दर जार चरित्रादियतने वर्णे विग्यवर तो कहते हैं सुबल सखा का जो चरित्र है वो बड़े बड़े पंडित गान बड़े प्रयास के साथ वर्णन करते हैं कहते हैं कि गवरिदास पंडित ये प्रेममाय तनु है पूर्ण रूपेन उनका जो देया है प्रेम से बना हुआ है और वो फुबल सखा कृष्ण निला में है जो सारे गुनों के आगार है और स्री सुबला कृष्ण प्रिय परम सुन्दर तो ऐसे सुबल सखा कृष्ण के अति प्रिय नर्म सखा है क्योंकि कृष्ण के जो अंतरंग लिला है उनमें भी भाग लेने का opportunity opportunity सुबल सखा को प्राप्त होता है तो ऐसे सुबल सखा जैसे बगवान के प्रियनर्म सखा है उजवल है तो उनमें से एक ये सुबल सखा भी है तो ऐसे सुबल सखा के बारे में रगुनात दाजगुस्वामी अपने स्तवावली में कहते हैं तो रगुनात दाजगुस्वामी कहते हैं कि जो सुबल सखा की एक विशिष्टा क्या है कि वो सवपन में भी उनका इतना अनुराग है क्रिश्ण के लिए क्रिश्ण के लिए इतना गाड़ अनुराग है कि सुबल सखा इस भावना में निबंगन रहते हैं सुबल में भी क्रिश्ण का हाथ पकड़ के रहते हैं आग क्रिश्ण से विरह उनको वो सहन नहीं कर सकते इसलिए स्वपन में भी कहते हैं कि वो कृष्ण का हाथ छोड़ने के लिए तयार नहीं है और उनका जो मन है वो किस से भरा हुआ है यो राधि का प्रणय निरजर सिक्त चेत हा राधारानी का जो प्रेम है उनकी प्रेम की धारा में वो निमग न रहते है तो आईसे सुबल सका है जो ये जगत में गवरिदास पंडित के रूप में आउतिर्ण होया है तो आईसे सुबल सका कई सारी जो लिला हम कार्ति कादी में सुनते हैं कि किस प्रकार से राधास रानिक बनकर जटिला और कुटिला की घर में सुबल सखा प्रवेश करते हैं तो आईसे सुबल सखा का वरणन हमारे आचारिगन करते हैं जब वो गवरिदास पंडित का वरणन करते हैं तो कहते हैं कि जिस प्रकार से सुबल सखा का अनुराग कृष्ण के लिए आती था गवरिदास पंडित है वो कदापी सहन नहीं कर सकते थे महा प्रभु से और नित्यानंद प्रभु से उनको अलग रहना असंभव सा था तो ऐसे गवरिदास पंडित जो सुबल सका है गवर लिला में गवरिदास पंडित के रूप में प्रकट होते हैं और कहा जाता है कि जो गवरिदास पंडित ने जो प्रेम दिखाया है चैतन्य महाप्रवु के प्रती नित्यानंद प्रभु के प्रती और जो सेवा की भावना प्रदर्शित की है या इसी सेवा की भावना केवल जो नित्य पारशद है वही प्रस्तुत कर सकते हैं या वही दिखा सकते हैं क्योंकि किसी विक्ति का भगवान के प्रती प्रघाड प्रेम है तो उसका लक्षन क्या है कि वो भगवान की सेवा के लिए बड़ी सी बड़ी रिस्क लेने के लिए तट पर रहता है यह जैसे श्रील प्रभुपाद है श्रील प्रभुपाद के जिवन में हम देखते हैं कि कृष्ण की सेवा के लिए प्रभुपाद ने इतनी बड़ी रिस्क ली कि वो अकेले 40 रुपई लेकर एक साधारन माल वाहू जो जाज है उसमें बैटकर विदेशों में चले जाते हैं तो इसलिए कहा जाता है वो उतना बड़ा भक्त है जो गुरु और कृष्ण की इच्छा पूर्ती करने के लिए उनकी सेवा के लिए अपने जीवन को दाओ में लगाता है अपने जीवन में बहुत बड़ी रिस्क लेता है उनकी सेवा के लिए तो उसी प्रकार से महाप्रभु के जितने पारशद है उन्होंने चैतन्य महाप्रभु की सेवा के लिए बड़ी बड़ी जो रिस्क है वो आपने जीवन में ली है तो इसलिए भक्ति रतनाकर कहता है स्री सुबल गवरिदास विदित सर्वत्र अभिन्न चैतन्य नित्यानंद प्रियपात्र तो कहते हैं गवरिदास पंडित को कौन नहीं जानता है गवरिदास पंडित जो चैतन्य वहाप्रभु को जानता है वो निचित रुप से गवरिदास पंडित को जानता है क्योंकि गवरिदास पंडित चैतन्य और महा नित्यानंद प्रभु से अभिन्न है और उनकी अतिप्रिय भगता है तो ऐसे गवरिदास पंडित का जो प्राकटे है या जन्म है बंगाल में वर्दमान जिले में एक छोटा सा ग्राम है शाले ग्राम वहां होता है उनकी पिता का नाम कंसारे मिस्र था उनकी माता का नाम कमला देवी था और वो छे भाई थे दामोदर, जगनात, सूर्यदास, गवरिदास, कृष्णदास और नरसिम्म चैतन्या तो इनका नंबर चवता था गवरिदास पंडित का तो गवरिदास पंडित के जो बड़े भाता है सूर्यदास सरखेला जिनकी दो कन्या नित्यानन प्रभु की पत्निया बनी, वसुदा और ज़ानवा माता तो आइसे गवरिदास पंडित बाले काल से ही परम विरक्त थे और हमेशा निर्जन निवास करने की उनकी भावना रहा करते थे तो आईसे गवरिदास पंडित आपने जो बड़े ब्राता है सुर्यदास सरखिला उनका परिमिशन लेते हैं और बंगाल में एक अंबिका कालना नामक का स्तान है अब वहाँ जाकर भगी रथी गंगा के पच्छिम तड़ पर एक व्रक्ष के नीचे निवास करने लगते हैं क्योंकि अंबिका कालना इसलिए उस स्तान का नाम पढ़ा क्योंकि वहाँ अंबिका देवी का विशाल मंदिर है या जिनको सिद्धेश्वरी देवी भी कहा जाता है तो आईसे निर्जल स्तान में गंगा के तट पर गवरिदास पंडित बैट गये और वहाँ अपना भजन साधन किया करते थे और उनकी मनोवरति सदैवा चैतन्य महाप्रबो और नित्यानंद प्रबो में लगी होते थे और कृष्ण का सदैवा गुनगान करते थे चैतन्य महाप्रबो कई बार नवद्विप से अंबिका कालना गवरिदास पंडित को मिलने जाया करते थे तो कृ उनका वरणन हमें प्राप्त होता है तो भक्ति रत्ना करमें कई लिलाएं हैं उनमें से वो कहते हैं कि एक दिन चैतन्य महाप्रबो और नित्यानन्द प्रबो शांतिपुर गए थे आद्वेत अचारे से मिलने के लिए एक दिन चैतन्य महाप्रबो और नित्यानन्द प्रबो हरी नदी ग्राम में आये और वहाँ से उन्होंने क्या किया एक नवका को लिया और गंगा को पार करके गवुरिदास पंडित को मिलने के लिए पहुँच गए और स्वयम चैतन्य महाप्रबो नित्यानन्द प्रबो वो नवका चला रहते आपने हाथ में चप्पु लेकर चलाते वे पार हो गए और उनके हाथ में जो नाव चलाने वाला चप्पु है उन्होंने नाव में नहीं छोड़ा चैतन्य महाप्रबो ने वो चप्पु लेकर गवुरिदास पंडित के पास गए उनका आलिंगन किया और गवुरिदास पंडित के हाथ में वो चप्पु रखा और गवुरिदास ए गवरिदास पंडित ये जो चप्पू है जिस प्रकार से नदी को पार करने के लिए सायक होता है उसी प्रकार से तुम क्या करो इसी चप्पू के माध्यम से जितने इस संसार के जीव इस भव नदी में पड़े हुए है उनको क्या करो पार करो तो इस प्रकार से महाप्रभ वो चप्पू प्रदान करते हैं तो आईसे कहा जाता है कि चैतन्य महाप्रभू उनको उस समय नवदिप ले जाते हैं और आपने अद्भूत लेलाओं में उनको प्रवेश कराते हैं और जब नवदिप से वापस आ रहे थे गवरिदास पंडित तो चैतन्य महाप्रभू ने उनको भगवद गीता प्रदान की जो चैतन्य महाप्रभू की स्वयम हस्त लिखित प्रती थी और महाप्रभू ने वो उनको दिया और इतने गदगद हो गए गवरिदास पंडित कि प्रती दिन आपने निवास स्तल में जब उरहते थे तो प्रती दिन महाप्रभु के सुन्दर हस्ताक्षर को देखकर करंदन करते थे और प्रती दिन भगवत गिता का पाट करते थे और उस चप्पु को देखा करते थे जो महाप्रभु ने उनको प्रदान किया था तो ऐसे कहा जाता है कि जो भी वेक्ति अंबी का कालना में जाता है बलकि आज भी महाप्रभु के दौरा लिखित वो भगवत गीता वहाँ विद्यमान है और वो जो चप्पु है नाव चलाने वाला वो भी वहाँ विद्यमान है भक्ति रतना कर में कहा गया है प्रभुदत्त गीता पैठा प्रभु सन्निधाने अध्यापिय अंबिकाय देखे भाग्यवाने तो आज भी जो भाग्यवान वेक्ति अंबी का कालना में जाता है तो उसको इन दो चीजों का दर्शन प्राप्त होता है और कहते हैं कि जो भी व्यक्ति अंबिका कालना में जाकर महाप्रभु के दौरा प्रदत्त भगवत गीता और उस चप्पु को देखता है देखने मात्र से उसकी अनंत पापराशी नस्त होती है और वो सामर्थेवान बनता है भगवान के धाम जाने के लिए तो ये विशेश जो क्रपा है चैतन्य महाप्रभु उनके उपर करते हैं और भक्ति रत्नाकर में नरहरी चक्रवर्ति लिखते हैं आगे वो कहते हैं कि कौन व्यक्ति सामर्थेवान है गवरिदास पंडित की महमा का वर्णन करने का गवरिदास पंडित की महमा अनंत और आपार है आईसा कहते हैं वो लिखते हैं सदामत निताई चैतन्य गुनगाने निताई चैतन्य विना अन्य नाही जाने तो यही एक भक्त का गुन होता है कि जो भगवत भक्त है वो भगवान के गुनगान में सदा निमग न रहता है तो गवरिदास पढ़ने तो आई से थे कि चैतन्य महाप्रभू और नित्यानन्द प्रभू का गुनगान करने में सदय वह लगे रहते थे किसी और का गुनगान उनके मुख में नहीं आता था इसलिए जैसे जगन्ना दज बाबा जी ने कहा था कि आरे जिस राजा के राजा में आप निवास करते हो उसी राजा का गुनगान करो तो अभी ये कलियुगा के राजा चैतन्य महाप्रबु और नित्यानंद प्रबु है तो वो कहा करते थे जगन्ना दज बाबा जी कि हमें क्या करना चाहिए अभी गवरांग महाप्रबु और नित्यानंद प्रबु की महमा का गान करते रहना चाहिए सदाईव आपनी जिवा जो है गवर निताई का गुनगान करते रहे बलकि इतना सामर्थे व्यक्ति में आ जाता है जब चैतन्य महाप्रभु का लीला चरित्र सुनने के लिए जगन्नादास बाबाजी के रुदय में इतनी प्रगड लालसा उदित वी तो उन्होंने आपने सेवक को कहा अरे तुम ये चैतन्य चरितामरत उठाओ और मुझे पढ़के सुनाओ तो उनके जो सेवक थे उन्होंने वो बुक उठाया उन्होंने का गुरुदेम मैं तो पढ़ना लिखना नहीं जानता हूँ सारे जो आक्षर है वो शाय के समान है मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है उन्होंने का बस उठाओ और देखना शुरू करो जैसे ही जगन्ना दास बाबाजी महराज के उस सेवक ने चैतन्य चरितामरत को उठाया और महाप्रभु का गुनगान करने की भावना और उनका आदेश पूर्ती करने के लिए जैसे उन्होंने उठाया तो उन्होंने कभी कोई आक्षर पढ़ा नहीं था बच्पन में लेकिन आपने आप ही चैतन्य महाप्रभु का गुनगान वो पढ़ने लगे सारे आक्षर उनको समझ में आने लगे तो इसलिए वो कहा करते थे कि कलियुगा में तो स्री चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु सबका उधार करने के लिए आये हैं इसलिए जब श्रीला प्रभुपाद ने गवर निताई की स्तापना के विदेश में पहली बार तो विग्रा की स्तापना करके प्रभुपाद प्रवचन देने के लिए बैठे और प्रभुपाद गवर निताई की ओर देखने लगे और देखकर प्रभुपाद के आखों से आसु बहने लगे थे प्रभुपाद ने कहा परम करुणा पहुद वी जना निताई गवरा चंद्रा कि चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद से अधिक दया दया लुकोन हो सकता है तो इसलिए हमें भी चैतन्य महाप्रभू और जो नित्यानंद राम है नित्यानंद प्रभू है उनकी महिमा का गान करने का प्रयास करना चाहिए इसलिए वो कहते हैं कि गवरिदास पंडित सदा निमगन रहते थे महा प्रभु और नित्यानंद प्रभु के गुनगान में इसलिए तो प्रभुपाद ने भागवतम को बॉक्स में बंद करके भेजा विदेश्रों में लेकिन जब वो उस जाज में जा रहे थे तो प्रभुपाद अपने साथ कौन सा ग्रंत रख के जा रहे थे चैतन्य चरितामरत प्रभुपाद ने का में बहुत दुख और कस्ट का अनुभव कर रहा था लेकिन बीच बीच में चैतन्य महाप्रभु का चरित्र निकलकर पड़ रहा था और महाप्रभु के गुणगान को सुन रहा था चैतन्य चरित्रामर्थ से और मुझे जो परम शांती है और दिव्य आनन्द की जो अनुभुति है वो हो रहे थे तो उसी प्रकार से महाप्रभू का जो गुनगान है उसमें सदैव गवरिदासपंडित निमगन रहा करते थे और निताई चैतन्य विन्ना अन्य नाही जाने वो निताई और चैतन्य महामरों के बिना कुछ और जानते नहीं थे इसलिए कहते हैं निताई चैतन्य गवरीदास प्रेमाधिन जगत व्यापिलजे कथा रात्रे देन कहते हैं यतना प्रेम गवरीदास पंडित का था गवर निताई के प्रते कि उस प्रेम के आधिन हो गए है जैसे गदादर पंडित के प्रेम के आधिन गोपिनात हो गए और वो बैड गए उसी प्रकार से जो गवरांग महाप्रबु और नित्यानंद प्रबु इन से अलग होना उनके लिए आसंबवसा था जो गवरिदास पंडित से अलग होना क्योंकि जब चैतन्य महाप्रबु ने सन्यास लेने की बात सोची और महाप्रबु ने का आभी मैं शिग्रही सन्यास लेने वाला हूँ तो नवदीप में चैतन्य महाप्रबु ने अपने पाच भक्तों को बताया ये जो रहश पूर्ण जो समाचार है कि मैं शिग्रही सन्या ग्रहन करने वाला हो, तो सारे भक्त दुखी हो रहे थे, तो चैतन्य महाप्रबु गवरिदास पंडित को नवदिप में याद करते हैं, कि गवरिदास पंडित के पास मुझे जाना है और गवरिदास से मुझे कहना है कि मैं अभी सन्यास लेकर नवदिप को छोड़ कर चले जाने वाला हो, तो चैतन्य महाप्रबु नित्यानन्द के साथ नवदिप से आते हैं, चलकर और आकर एक नीम व्रक्ष के नीचे बैड़ जाते हैं, जिसको आज गवरिदास मिलन स्तली कहा जाता है, अंभी का कालणा में आप जाते हैं, तो आज भी बहुत विशाल वो व् व्रक्ष के नीचे, और जब ये चैतन्य महाप्रबु वहाँ गए और उस व्रक्ष के नीचे बैड़ गए, तो चैतन्य महाप्रबु को मिलने के लिए गवरिदास पंडित वहाँ आते हैं, और गवरिदास पंडित वहाँ आकर उनको मिलते हैं, और मिलकर चैतन्य महाप्र वो कहते हैं कि मैं शिग्रही सन्याज ग्रहन करने वाला हो, सन्याज ग्रहन करके नवदीप और आपने भक्तों को छोड़ कर जाने वाला हो, जैसे गवरिदास पंडित ने ये बात सुनी गवरिदास पंडित मुर्चित हो जाते हैं, क्योंकि कि वो सुबल सका है, यितना आनुराग है सुबल सका को, कि सवपन में भी कृष्ण का हाथ नहीं छोड़ते हैं, गाड़ानुरागों उसी प्रकार से, जैसे उन्होंने सुना, कि आभी चैतन्य महाप्रबू, छोड़कर जाने वाले हैं, मुझे सन्याज ग्रहन करके, तो गवरिदास पंडित मुर्शित होकर गिर पढ़ते हैं, और महाप्रबू उनको उठाते हैं, और वो कहते हैं कि गवरिदास, मैं तुमारे लिए यहां रहूंगा, यदि तुम कहोगे, तो महाप्रबू, कहते हैं, कि हे प्रबु आप मुझे छोड़ कर मत जाईए आप हमेशा के लिए अंबी का कालना में मेरे निकट निवास कीजिए तो बलकि इसके बारे में भक्ति रत्नाकर में एक बहुत सुंदर बड़ा सा गित लिखा है जिसमें इस लीला का अद्भूत और बहुत मधूर वर्णन किया है तो उसमें वो कहते हैं कि जैसे ही गवरिदास पंडित ने उनको निवेदन किया तो चैतन्य महाप्रभु कहते हैं कि मैं यहाँ निवास करूँगा और तुमसे मांग मांग कर खाऊंगा क्या तुम मुझे देने के लिए तयार हो तो गवरिदास पंडित कहते हैं कि हे प्रभू बहुत प्रेम और स्रद्धा के साथ मैं आपके लिए नाना प्रकार के वेंजन बनाऊंगा और आपको खिलाते रहोंगा लेकिन आप मुझसे दूर मज जाईए चैतन्य महाप्रभू वहां रुके तो लेकिन चैतन्य महाप्रभू ने कहा मुझे जाना होगा तो तुम क्या करो मेरे विग्रह में प्रकट कराऊंगा उन विग्रह के तुम आराधना करते वें यहां निवास करो क्योंकि मैं आपने विग्रह से अभिन्न हूँ नाम विग्रह स्वरूप यही तिन एक रूप तिन भेदनाहे तिन छिदानंद रूप तो भगवान का नाम, भगवान का विग्रह और भगवान का जो मुल स्वरूप है यह तिनो एक रूप है इनमें कोई अंतर नहीं है ये चिदानन्दमय है सचिदानन्दमय है तो इस प्रकार से चैतन्य महाप्रभु ने उनको कहा कि आप इन विग्राओं को रखो तो चैतन्य महाप्रभु ने आपने विग्रह प्रकट कराए वास्तों में महाप्रभु के जो सर्व प्रतम विग्रा है यह यही है जो उन्होंने सन्यास ग्रहन करने की पूर्व इनको प्रदान किये थे या गवरिदास पंडित को प्राप्थ हुए थे तो गवरिदास पंडित के सामने उन विग्रों को प्रकट कराया और तो अभी वहाँ दो चैतन्य महाप्रभू थे दो गवर थे और दो निताई थे तो ऐसे कहा जाता है कि उन्हें चारों को जब देखा गवरिजास पंडित ने तो आती आनंदित हो गये कहते हैं मुझे एक नहीं और और गवर चाहिए और निताई चाहिए तो इस प्रकार से उन्हें चारों के लिए उन्होंने कई प्रकार के वेंजन बनाएं चारों को सारे वेंजन खिलाएं और कहते हैं कि उनको सुलाया उनको चंदन अर्पित किया उनका चरन सेवा आदि किया तो चैतन्य महाप्रभू कहते हैं कि ये गवरिदास मुझे मेरा जाने का समय आ गया है मुझे जाना है देखो तुम इनी विगरों को अपने पास रखो तो गवरिदास कहते हैं कि नहीं नहीं इन विगरों को रखो हम दोनों चलते हैं तो उनके कुटिया से गवरांग महाप्रभू और नित्यानन्द प्रभू ऐसे बाहर निकलने लगे दरवाजी की ओर और वो विग्रम गवरिदास पंडित के पास खड़े थे तो गवरिदास पंडित चलाएं और दवड कर जाकर उन दोनों को हाथ पकड़ते कहते नहीं नहीं आप मत जाएए ये जो दो खड़े हैना इनको जाने दीजिये तो उन दोनों को पकड़ के वापस लाया और बिठाया कहते इन दोनों को जाने दीजिये और वो दो विग्रह गवरिदास पंडित के आखों के सामने चलने लगते हैं दरवाजी के और जाने लगते हैं शिगरता से तो गवरिदास पंडित इन दोनों को छोड़कर फिर से दोड़कर जाते हैं और उनको पकड़ कर कहते हैं कि आप यहां रुकिये उन दोनों को जाने दीजिये तो इस प्रकार से उन दोनों को वापस लाते हैं और फिर जैसे लाकर उनको खड़ा करते हैं तो यह दो जो गवर निताय मुल सरुप था वो निकलने लगते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि पूरा दिन इसे में ही चला गया गवरिदास पंडित का, कि आप मत जाएए उन दोनों को जाने दिजिए, तीस प्रकर से इतना अनुराग, इतना प्रेम गवरिदास पंडित का, गवरांग महाप्रभू और नित्यानंद प्रभू के प्रती, ऐसा हमार आचारियगन कहते हैं, तो आइसे गवरांग महाप्रभू और नित्यानंद प्रभू से बहुत उनका प्रेम, मैं सबंद था, और वो विग्रह, कोई छोटे विग्रह नहीं है, इतने साथ फूट के वो गवरांग महाप्रभू हैं, वहां आम्बिका कालना में, और नित्या आई कान्टक्त तो वो भगत के साथ चले जाते हैं, तो उसी प्रकार से कहते हैं कि ये जो अंबिका कालना के गवरांग नित्याई है, जब वो भगतों के आँखों में देखते हैं और विशेशुरुब से जो संकिर्टन करने वाले भगत हैं, तो उनके साथ दोड़ के चल जाते हैं तो इसलिए वहाँ भी क्या किया जाता है वो ऐसा पड़दा लगाते हैं और फिर खोलते हैं थोड़ी देर आप दर्शन करो फिर वो पड़दा लगाएंगे तो इस प्रकार से गवरिदास पंडित के ये जो गवर निता हैं वो आज भी विद्यमान है आम्भी का कालना में और सभी को दर्शन देकर कृथार्त कर रहे हैं तो आन्त तहा गवरांग महाप्रभू और नित्यानंद प्रभू वहाँ से निकल जाते हैं और चैतन्य महाप्रभू उसके बाद सन्याज ग्रहन करके जगनात पुरी में निवास करने लगते हैं तो आईसे विग्रह की आराधना गवरिदास पंडित निरंतर कर रहे थे तो एक दिन चैतन्य महाप्रभू और नित्यानंद प्रभू जो विग्रह रूप में थे उन्होंने गवरिदास पंडित को कहा एक दिन निताई चैतन्य प्रेमा वेशे मंद मंद हसिया कहेन गवरिदासे तो एक दिन चैतन्य महाप्रभू और नित्यानंद प्रभू प्रेम के आवेश में मंद मंद हस्ते विए गवरिदास पंडित को कहते हैं कहते कि हे मित्र सुबल है गवरिधास तुम तो पूर्वजनम के मेरे सुबल सका हो क्या तुम्हें याद है कि किस प्रकार से हम यमुना के तट पर जाया करते थे गवों को चराया करते थे और कई प्रकार के जो खेल कूद है हाँ उनमें भाग लेते थे तो य ons जैसे ये कहा गवर निताई ने या चेतन्य महाप्रभु और नित्यानन्द प्रभु ने वसी क्षन जो गवर निताई के विगरा है वो तुरंद कृष्ण बलराम बन जाते हैं तुरंद कृष्ण अपने हाथ में वेनु धारन करते हैं बलराम, मुसल आदी जो भी, अश्रंग आदी हैं वो सब धारन करते हैं और गौल बाल के वेश में उनके समक्षक खड़े हो जाते हैं जैसे ही गवरिदास पंडित ये देखते हैं तो गवरिदास पंडित ये देखकर कृष्ण बलराम का ये रूप देखकर तुरंद मुर्चित होकर गिर पड़ते हैं और भगवान की इच्छा से उनकी जो चेतना है वापस आ जाती है और उटकर फिर से आपने विगरह को देखते हैं तो देखते हैं ये ये कृष्ण बलराम नहीं है ये तो पूर्ववत मेरे गवर और निताई हो गया है तो इस प्रकार से गवरिदास पंडित विशेश प्रेम उनका था उन विगरह के प्रती और एक दिन गवरिदास पंडित ने रंदन गवरिदास पंडित ने कई प्रकार के वेंजन मनाए और उन्होंने कहा, प्रभु प्रती कहें, करह बोजन, कि हे गवर हे निता है, आप ये जो मैंने कई प्रकार के वेंजन बनाये हैं, आप इनको स्विकर केजियें, तो इतने सारे वेंजन बना, उनकी आयो काफी हो गए थे, और इतने कोई एक चावल, एक दाल, एक तरकारी सबजिया ऐसा नहीं कई प्रकार की तरकारिया सबजिया बनाते थे कई प्रकार के स्वीट्स बनाते थे कई प्रकार के राइस बनाते थे, रोटिया बनाते थे और इतना सब बनाकर महाप्रबु और निताई को वह आरपन किया करते थे और जब एक दिन उन्हें इतना सारा बनाया और निवेदन किया कि आप इसको स्विकार किजे बोजन किजी है पंडिते रहाई छे मृदु वचन शुनिया ना करे बोजन रहे मौन वलंबिया तो ये जब बोला गवरिदास पंडित ने तो गवर निताई शान्त हो गए और कुछ बोल नहीं पा रहे थे तो वो समय क्रोध में आकर गवरिदास पंडित ने कहा बिना भक्षने ते जदी सुक पाओ मने तबे मोरे रंदन कराह की कारने यदि आपको न खाकर इतना सुक मिलता है तो मुझे इतना हेवी कुकिंग करने में क्यों लगाते हो पहले से बोलना नहीं आता है क्या कि नहीं खाऊंगा आज मैं पूरे सुबे से लगा हूँ किचन में इतने वेंजन बना दिया है आपके समक्ष रखे हैं आप उनको खा नहीं रहे हो तो पहले ही बोलना चाहिए था और आपना बिलकुल चुपी लगा कर मौन होकर बैड़ गए हो तो जैसे ये प्रेम माई क्रोध यही जब देखा गवरिदास पंडित का तो चैतन्य महाप्रभू हसते वे धिरे धिरे बोलते हैं क्योंकि जोड से बोलेंगे तो पता नहीं गवरिदास डाट देंगे तो धिरे से बोलते हैं कहते हैं कि ये गवरिदास अलपे समाधान नहे तोमार रंदन तुम जब हमारे ले कुकिंग करने लगते हो न तो तुमें समाधन नहीं मिलता थोड़ा सा बनाने में एक तो quantity भी इतनी बना लेते हो और variety भी बहुत सारी बना लेते हो कहते हैं इतनी सारी चीज़े बना कर हमें खिलाते हो आँ वो कहते हैं कि हमें कस्ट होता है जब हम देखते हैं कि आप इतना कस्ट हमारे लिए उठा रहे हो तो हम दोनों दुखी हो जाते हैं हम चाहते हैं कि आप क्या करो इतना हमारे लिए कस्ट मत उठाओ बलकि भगवान का जो भक्त होता है वो भगवान की सेवा में जो उसको कस्ट मिलता है वो उसके आनंद का उगमस्तल होता है तोमार सेवाय दुख का है अज़त सेट परमसुख बक्तिनों ठाकुर कहते हैं कि है क्रिश्णा आपकी सेवा में जो भी दुख मिलता है कस्ट आता है वो कस्ट नहीं है वो दिव्यानंद है तो इस प्रकर से गवरिदास पर्णित ने जब सुना तो उन्होंने कहा कि ठीक है आपको कस्ट मिलता है तो कल्से में केवल एक शाक बनाऊंगा और वो भी बॉयल की हुई सबजी उसके वो बॉयल की सबजी होगे और साधरन सा अन्न होगा उतना ही आपको खिलाओंगा इससे अधिक कुछ नहीं खिलाओंगा तुरंद गवरिदास शांत हो जाते हैं और कहते हैं गवरिदास ये सब खिलाके हमें दंड मत देना क्योंकि रोज वो बॉयल सबजी खाएंगे बॉयल सबजी खाएंगे अपने कृष्णा हॉल में कभे तो गवरिदास कहते हैं कि वो तुससे तो हमें दंड मिलेगा तुम जो कर नहीं हो न वो करते रहो और आपके हाथ के जो वेंजन है वो खाने में हमें आत्यदिक आनंद के अनुबुती होते हैं और तब जान बुचकर गवर्णिताई उनके कुकिंग की प्रशंसा करने लगते हैं कि आप ये शाक बहुत अच्छी बनाते हो आपका ये अच्छा है वो अच्छा है तो इस प्रकार से प्रशंसा करने लगते हैं तो ऐसा गवर्णिताई को देखके आनंदित हुआ करते थे गवरिदास पंडित तो एक दिन गवरिदास पंडित अपने गवर निताई के सामने जाते हैं और उनके रुदाई में ये इच्छा आती है कि मैं आपने इस विगरा को शुंगार करो लेकिन बहुत मुल्यवान अमुल्य रतनों से करो रतना अबुशनों से उन्होंने जब ये सोच रहे थे और आपने जहाँ विगरा थे वहाँ उस मंदिर में प्रविश उन्होंने किया तो क्या देखते हैं कि जैसे देखा गवर निताई को तो गवर निताई आमुल्य रतना अबुशनों से सज दच कर खड़े हो गए थे तो क्योंकि जैसे इनके रुदे में ये भावना आ गई थे कि मुझे मेरे गवर निताई को रतन आभुषनों से बड़ा सुंदर शंगार करना है और जैसे ये सोच रहे थे मन में ये सेवा करने की भावना तो ये गवर निताई आपस में चर्चा करने लगे देखो आभी गवर निताई सारे है और वो सोच रहे रतन आभुषन पहनाएंगे और सुंदर सजाएंगे तो सलो हम दोनों आपस में एक दुसरे को सजा कर खड़े हो जाते हैं तो बहुत आमुल्य रतन आभुषन गवर निताई स्वया में ही धारन करते हैं और सज दजकर खड़े हो जाते हैं और जैसे खड़े होते हैं गवर निताई स्वया में प्रवेश करते हैं तो तुरंत ही वो देखते कि आरे मैं तो यनी आभुषनों के बारे में सोच रहा था आईसे ही शुंगर के बारे में सोच रहा था तो भगवान कोई इस प्रकार से देख कर वो आननदित होते हैं और तब गवरिदास पंडित कहते हैं कि हे प्रबु आपको कौन से आलंकार अच्छे लगते हैं कौन से आभुशन आपको अच्छे लगते हैं तो गवर्निताई कहते है पुष्पेरबुषण सुख बाड़े आतीशाए मैं रतना, सोना, चांदी आदी के आबुषण दारन करने से इतनी पृतियानुबव नहीं करता हूँ गवर्निताई को क्या अच्छा लगता है पुष्पेरबुषण सुख बाड़े आतीशाए पुष्प के जो आलंकार है वो उनको अच्छे लगते हैं और उनके सुख में वरद्धी होती है तो आईसे गवर्निताई के लिए फिर उनने कई पुष्पोन से अलंकार बनाएं और बड़ी बड़ी मालाये बनाएं गवर्निताई को माला घुटने तक धारन करना बड़ा अच्छा लगता है इसलिए वो गवर्णिताई को माला ये धारन करते थे पूरे घुटने तक इसलिए आप मायापूर जाते हो पंच तत्वा लंबी-लंबी माला है घुटने तक ऐसा धारन करते है तो इस प्रकार से उन्होंने पूरा पुश्पोन से उनको सजाया गवर्णिताई को और इन्होंने सजाकर एक शिशा लिया और गवर निताई को दिखाया कि देखो आप कितने सुन्दर लग रहे हो तो जैसे गवर निताई ने देखा तो गवर निताई एक दूसरे को देखकर हसने लगे कि वास्तों में गवर दास पंडित जब हमारा शंगार करते है तो हमारा सुन्दरिया और बढ़ जाता है तो इस प्रकार से ये जो गवर निताई है उनके लिए बहुत अधिक प्रियत है तो एक दिन ये जो गवर दास पंडित है गदादर पंडित के पास जाते हैं और उनके पास जाकर कहते हैं कि आज सुबह सुबह है गदादर मैंने आपको देखा है तो निच्छित रूप से मेरा मंगल होगा तो गदादर पंडित कहते हैं आपका मंगल नहीं आपका दर्शन करने से मेरा मंगल होगा तो बताते गवरिदास गदादर पंडित कहते कि गवरिदास आप कैसे मैं आपको संतिस्ट करूँ क्या मैं आपको प्रदान करूँ तो गवरिदास कहते हैं मैं तो आपका रुदय ही चाहता हूँ तो गवरिदास पंडित जो रुदयानन्द है जो गदादर पंडित के पास थे युवक उनको लेने के लिए आयत है तो गदादर ने उनको समर्पित कर दिया गवरिदास पंडित के पास और गवरिदास पंडित रुदयानन्द को लाकर उनको दिक्षा प्रदान करते हैं और उनको गवर निताई की सेवा में लगाते हैं तो नजदिक ही गवर निताई का उत्सव आने वाला था तो गवरीदास पंडित दुरस्त गावों में चले गए कुछ सामान आदी लाने के लिए एकत्रित करने के लिए और बहुत दिनों से वो आने ही रहे थे और उत्सव के लिए केवल दो दिन बचे थे बड़ा सा उत्सव हर साल वो किया करते थे तो रदायनन ने सोचा कि आभी मेरे गुरुदेव गवरीदास आ नहीं रहे हैं तो इन्होंने इन्विटेशन कार्ट छाप दिया सब जगा वितरित कर दिया सब अनाउंस्मेंट कर दिया सारी तयारी कर दिया और कल उत्सव है तो आज एक दिन पहले गवरीदास पंडित आकर पहुंच गए जैसे गवरीदास पंडित आकर पहुंचे तो गवरीदास पंडित ने जब देखा कि इसने सारी अव्यवस्ता कर दी है तो इन्होंने उनको डाटना शुरू कर दिया यह उनका बहियक रोध था गवुरिदास पंडित कहीते तुम स्वतंत्र हो गए हो आपने गुरु का स्थान लेना चाहते हो तो ऐसा कई प्रकर से उनको डाटने लगे और उन्होंने कहा कि आप अभी यहां से चले जाओ तो यह रिदयानन्द वहां से चले जाते हैं और जाकर आंबी का कालना में ही गंगा के तड़ पर एक विशाल वुरुक्ष के नीचे जाकर बैड़ जाते हैं और गवर निताई का नाम किरतन करते हैं तो यहां जो उत्सव का दिन आ गया तो उस उत्सव में भाग लेने के लिए आसपास से हजारों लोग आ रहे थे एक विक्ति ने पुरा नौका भरकर बहुत सारा समान धन आदी सब कुछ लेकर आये थे और जैसे उस विक्ति ने नदी के किनारे रदयानन को बैटा हुआ देखा तो कहा कि आप इसको स्विकार कीजिए तो कहते नहीं नहीं आप मेरे जो गुरुजी हैं गवरिदास पंडित उनके पास जाकर ये प्रदान कीजिए तो वो उनको प्रदान करते हैं और जब उत्सव की शुरुवात हो गए तो वो समय ये जो रदयानन्द थे युनोंने सोचा कि आप गवर निताई के निकट जाना मेरे लिए तो संभव नहीं है क्योंकि मुझ पर तो गवरिदास पंडित बाहे अरुब से क्रोधित है तो युनोंने जितने भी लोग आ रहे थे उत्सव में गंगा के तट पर ही बहुत उत्साह से जोर शोर से नाम संकिर्टन करना शुरू किया हरे क्रिश्ना हरे क्रिश्ना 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे तो यतना जोर शोर से नाम संकिर्टन शुरू किया कि हजारों की संक्या में लोग वहां आने लगे और अद्बुत संकिर्टन हो रहा था करताल मृदंग की धोनी से पुरा आकाश भर गया था और सब जगा किर्टन की धोनी सुनाई दे रहे थे तो वो समय जो चैतन्य गवर निताई के विग्रा आल्टर में थे गवर निताई ने सोचा हम यहां क्या कर रहे है यतना जोर शोर से किर्टन हो रहा है और हम वेदी पर खड़े हैं ऐसे तो नित्यानंद प्रभु को गवरांग महाप्रभु कहते कि देखो किर्टन चल रहा है हमें शिगरता से वहाँ जाना होगा क्योंकि गवर दास पंडित के जो गवर निताई है दे इसे जगनात को कहा जाता है भक्त प्रेमी जगनात भक्तों से बड़ा प्रेम रखते हैं जगनात तो उसी प्रकार से ये गवरिदास पंडित के जो गवर निताई है उनको संकिर्तन प्रेमी गवर निताई कहा गया है जिनको संकिर्तन बड़ा प्रिया है और जहां संकिर्तन दिखाई देता है गवर निताई दोड़ के जाते है तो ये गवर निताई उस आल्टर से निकल के चले गये, अभी भोग लगाने का समय आ गया, गवरिदास पंडित को पता नहीं तो आल्टर में है या नहीं है, उन्होंने आपने दुसरे सेव गंगादास को कहा, कि जाओ जरा भोग लगाने का समय हो गया है, जाकर भोग लगाने की तयारी करो, सेवा शुरू करो, तो जैसे वो गये गंगादास, देखा आल्टर में वेदी के उपर गवर निताई नहीं है, तुरांथी गवरिदास को बोलते हैं, तो गवरिदास पंडित समझ गया है, कि रिदया नंद के प्रेम से क्या हुए है, वो आभीबुत होकर गवर निताई चले गया है, तो इनको बहुत गुसा आ गया, दोनों पर गुसा थे, एक तो पहले आपने शिश्य के उपर गुसा थे, दूसरा ये गवर्णिताई के उपर गुसा थे कि आल्टर से चले कैसे गए तुम बाहर एक छड़ी लेली और इतना गुसा होते वे तरजना गरजना करते वे आईसे निकल पड़े क्रोध में और वहाँ चले जहां जोर जोर से नाम संकिर्टन हो रहा था और वहाँ सारे भक्त लोग नाच रहे थे संकिर्टन में और उनके बीच में गवर्णिताई दोनों हाथ उपर करके नाच रहे थे और जैसे गवर्णिताई को लोग देख रहे थे और उत्सा से सब लोग नाच रहे थे मानोवा competition हो रहा था स्परदा हो रहा था कोन उदंड नृत्य करता है कोन उदंड किर्टन करता है तो आपने ही किर्टन में गवर्णिताय नृत्य करते है तो आईसे जब हो रहा था तो उस लिला का वर्णन करते वे लिखते हैं दोई भाई देकी पंडी तेरा क्रोधा वेश अलक्षिते गिया कैल मंदिर प्रवेश तो जैसे ही गवरीदास पंडित वहाँ पहुंचें तो किसी ने गवरीदास पंडित को देखा नहीं ये गवरीदाय का ध्यान चला गया कि ये चड़ी लेकर आया है अभी हमारी कोई खैर नहीं है जिससे आच्छा है कि या तो वापत चले जाओ तो दो प्रकार से वो वहाँ से गायब हो गये नरारी चक्रवर्ती कहते हैं कि जैसे क्रोध में गवरीदास को दूर से आते वही देखा तो तुरंत वहाँ से गायब होकर एक तो मंदिर में चले गए जहां वेदी पर जाकर बैटना था वहाँ जाकर खड़े हो गए आल्टर में और दूसरा क्या हुआ चैतन्य चंद्रे रएई अद्बुत विलास प्रवेशे रुदय रुदय देखे गवरीदास दूसरी चीज़ गवरीदास पंडित ने देखी कि यह जो गवर निताई है वो आप्रकट होकर उनके जो शिष्ष है रुदय चैतन्य उनके रुदय में चले जाते हैं चले गए हैं प्रवेश रुदय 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 चैतन्य चांद देखी निबारे रुदय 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 चैतन्य चांद देखी निबारे रुदय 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 रुद तो कहते हैं कि जैसे ही देखा कि गवर निताई आप रकट होकर उनके शिश्य रुदयानंद के रुदय में प्रविश कर दिये तुरंत ही उनके आखों में आशु भराये गवरिदास पंडित के अर इतना क्रोद जनके रुदय में था वो सारा क्रोद तुरं चला गया निरंतर आखों से आश्चु प्रवा होने लगा और प्रेम से आभिबुत होकर वो दोडने लगे और उनके हाथ में जो चड़ी थी वो उनके हाथ से गिर जाती है और जाकर वो रुदयानन्द उनके शिष्ष थे, जिनके रुदय में भगवान चले गए थे, जाकर उनका अलिंगन करते हैं, अलिंगन करते वे गवरिदास कहते हैं, रुदये रप्रती कहे तुम्ही धन्य धन्या, आजी हायते तोरणामा रुदये चैतन्या, तो वो कहते है कि हे रुदयानन तुम धन्य हो गए हो आज से तुम्हारा नाम क्या होगा रुदयय चैतन्य होगा रुदयय चैतन्य के गवरिदास पंडित के श्रिश्री गवर निताई के और फिर से वो रुदयय चैतन्य को लाते है कहते हैं कि गवर निताई की सेवा करने का आधिकार तो केवल तुमारे पास है क्योंकि भगवान तुमारे रुधय में प्रविष्ठ हो गया है तो इस प्रकार से गवरीदास पंडित का विशेश चरित्र है जो भक्ति रतनाकर में वरनित करते हैं नरहरी चक्रवर्ती तो इस प्रकार से हमें गवरिदास पंडित का जो अनुराग है गवर्णिताई के प्रती उसका स्मरन करना चाहिए उनसे आज के दिन विशेश प्रार्थना करनी चाहिए कि मेरा अनुराग गवरांग महाप्रभू नित्यानन्द प्रभू और उनके पारषदों का गुनगान करने में हो और गवर्णिताई की सेवा और नाम संकिर्तन करने में हो तो आज रूपगो स्वामी का भी तिरोबाव है श्रील रूपगो स्वामी विशेश विशेश आचार्य है हम सब को रूपा नुग के रूप में जाना जाता है और श्रील प्रभूपाद ने तो क्रपा की है विशेश रूपगो स्वामी के चरणों का आश्रय लिया रादादामोदर में और वहां से ही इस अंदुलन का बीज बोया और पूरे विश्व में लेकर चले गए ऐसा कहते कि प्रभूपाद प्रति दिन रात्री में उड़ते थे रूपगो स्वामी के समादी में जाड़ू लगाया करते थे करंदन करते थे कि हे रूपगो स्वामी आप मुझ पर कृपा कीजिए और कृपा करके क्या कीजिए कि मैं अपने आध्यात्मिक गुरू की जो आग्या है उसका पूर्ण कर सकूँ तो रूपगो स्वामी ही वास्तों में श्रील प्रभुपाद के उपर अपने आसीम कृपा का वर्शाव करते हैं जिसके कारण ये जो अंदलन है तो ये रूपगो स्वामी की प्रार्थना नरुतमदा स्ठाकुर ने लिखी है जो हम प्रति दिन गाते हैं और प्रभुपाद ने रूपगो स्वामी के दो महांतम गरंथ हमें प्रदान किया हैं स्वयम एक है भक्ति रसामरत सिंदू प्रभुपाद कहते थे इसकौन की वो हमारी law book है कानुन की किताब है हमारे लिए और दूसरा है उबदेश अमरत जो विशेश अमरत में गरंथ हैं चैतन्य महाप्रभु जब पूरी में अपने भक्तों को उबदेश दे रहे थे समंदर की किनारे में तो उस समय रूपगोस्वामी महाप्रभु के पीछे बैटे थे और महाप्रभु ने जो जो उबदेश दिये उन्होंने लिखे और उसी से ग्याराश लोकों का निर्मान किया और उसी से ही उबदेश अमरत गरंथ बनता है और प्रभु पाद ने वो हमें प्रदान किया शुरुवात से लेकर अंत तक सारी शिक्षा उबदेश अमरत में प्रदान की हुई है तो रूपगोस्वामी का भी हमें स्मरन करना चाहिए उनके बारे में सुनना चाहिए पढ़ना चाहिए समय तो नहीं है तो आईसे रूपगोस्वामी के चरणों में हम वंदना करते हैं बक्ति सिदान सरस्वती रूपगोस्वामी का गुनगान सुनते वे अपना देहत्या करते हैं शी रूपगोस्वामी के चरण धुली की केवल हम अपनी जीवन में क्या करते हैं आशा करते हैं तो इसलिए रूप गोस्वामी अन्यतम है सारे गोस्वामिय में स्रिष्टतम है हाँ तो आईसे रूप गोस्वामी को दस दिन तक शिक्षा प्रदान की थी चैतन्य महाप्रभु ने रस तत्व भक्ति तत्व कृष्ण तत्व आदि और जिसके लिए रूप गोस्वामी को रसाचारिय कहा जाता है तो आईसे रूप गोस्वामी नहीं वास्तों में महाप्रभु की शिक्षाओं को रूप प्रदान किया है जो कालांतर में नस्ट हो गई ती शिक्षाएं तो आईसे रूपगो स्वामी के चरणों में भी प्रार्थना करते हैं हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे श्रील रूपगो स्वामी तिरोबावति थी के श्रिल गौरिदास पंडिति रभावति थे के श्रिल प्रभुपाद के निताय गौर प्रेमादाव